Hello everyone, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में क्वांटम संख्याएं, Quantum Numbers के बारे में डिस्कस करेंगे। इसका बेसिक कॉन्सेप्ट और इसके चार प्रकारों को डिटेल में समझेंगे। साथ ही साथ ये नोट्स आपको प्रोवाइड करूंगा, इसको आप डायरेक्टली अपने बीएससी लेवल के थ्योरी एग्जाम्स में अप्लाई कर सकते हैं। सो क्वांटम संख्याएं क्या होती हैं? परमाणु में किसी इलेक्ट्रॉन को पूर्ण रूप से अभिव्यक्त करने के लिए अर्थात उसकी सही स्थिति और ऊर्जा आदि को निर्धारित करने के लिए चार स्थिरांकों कांस्टेंट का उपयोग किया जाता है, जिन्हें क्वांटम संख्याएं कहते हैं। ठीक है, सो किसी भी एटम में इलेक्ट्रॉन की कैरेक्टर को बताने के लिए Quantum Numbers का प्रयोग किया जाता है। बेसिकली यहाँ पे बोहर्स का थ्योरी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। बोहर्स ने अपने एटॉमिक थ्योरी में बताया था कि किसी भी एटम के बीच में जो है एक न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है और इसके चारों ओर जो है ये इस प्रकार के सेल्स पाए जाते हैं और इन्हीं सेल्स में जो है इलेक्ट्रॉन फिक्स होते हैं और यहाँ पे घूमते रहते हैं। ये बताया था बोहर्स ने अपने एटॉमिक मॉडल में। तो ये हो गया न्यूक्लियस और ये जो सेल्स होते हैं इसमें इलेक्ट्रॉन प्रेजेंस होते हैं। तो इन्हीं इलेक्ट्रॉन्स के कैरेक्टर को, इनकी स्थिति को, इनकी ऊर्जा को बताने के लिए जो है क्वांटम्स नंबर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, और ये क्वांटम नंबर चार प्रकार के होते हैं। पहला है मुख्य quantum number, principal quantum numbers, इसे एन से डिनोट करते हैं। दूसरा है द्विगुणित क्वांटम संख्या, Azimuthal Quantum Number, एल से डिनोट करते हैं। तीसरा है चुंबकीय क्वांटम संख्या, Magnetic Quantum Number, इसे एम से डिनोट करते हैं। और चौथा है चक्रण क्वांटम संख्या, spin Quantum Numbers, ठीक है, एस से डिनोट किया जाता है। तो एक एक करके हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। पहला है मुख्य क्वांटम संख्या एन, ठीक है, इसे एन से डिनोट करते हैं। सो यह क्वांटम संख्या नाभिक के सापेक्ष ऑर्बिटल की स्थिति तथा ऊर्जा को प्रदर्शित करता है। यह इलेक्ट्रॉन की नाभिक से औसत दूरी बताता है। यहाँ एन का वैल्यू जो है, एन का वैल्यू एक दो तीन चार डैश डैश आगे पांच छह जो भी है ना, एक से पूरा इन्फिनिट तक हो सकता है। ठीक है, मुख्य क्वांटम संख्या एन। एन बोर ने इन्हें के एल एम एन से प्रदर्शित किया। एन का मान जैसे जैसे बढ़ता है इलेक्ट्रॉन की नाभिक से दूरी बढ़ती है और इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा बढ़ती है। इसे इलेक्ट्रॉन एम सेल में है, यदि किसी कोई इलेक्ट्रॉन एम सेल में है तो मुख्य क्वांटम संख्या तीन होगी। ठीक है, ये तो थ्योरी पोर्शन हो गया। अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है देखिए, बोहर्स ने अपना जो एटॉमिक मॉडल दिया उसमें उन्होंने ये, ये मॉडल दिया, उन्होंने बताया कि बीच में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है और ये सेल्स प्रेजेंट होते हैं। तो इस सेल्स का उन्होंने नामकरण किया। ठीक है, जो नाभिक से जो सबसे पहला जो सेल्स होता है उसे के एल एम एन इस प्रकार से बढ़ते हुए दूरी के आधार पर उन्होंने हर एक सेल्स का जो है उन्होंने नामकरण किया के एल एम एन। ठीक है, तो मुख्य क्वांटम संख्या कैसे पता करते हैं? मुख्य क्वांटम संख्या एन से डिनोट करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और कोई भी आपको एटम दे दिया गया और इसका मुख्य क्वांटम संख्या क्या है कैसे पता करेंगे? ठीक है, तो सिंपल सा है, अगर कोई इलेक्ट्रॉन, कोई इलेक्ट्रॉन, ठीक है, कोई इलेक्ट्रॉन अगर के सेल में प्रेजेंट है तो उसके लिए जो एन का मान होगा वो एक होगा। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, एन का मान जो है एक से स्टार्ट होता है, एक दो तीन चार इस प्रकार से आगे बढ़ता है, ठीक है। तो के के लिए एन का मान एक होगा, एल के लिए एन का मान दो होगा, कोई अगर इलेक्ट्रॉन एम सेल में प्रेजेंट है तो उसके लिए एन का मान तीन होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से, जिस प्रकार, इसी प्रकार मतलब नाभिक से अगर दूरी बढ़ती जाती है सेल्स की, मतलब इलेक्ट्रॉन की दूरी बढ़ती जाएगी तो मतलब एन का मान जैसे जैसे बढ़ेगा, ठीक है, सिंपल सा है, एन, एन का मान बढ़ते जाएगा तो इलेक्ट्रॉन की नाभिक से दूरी भी बढ़ती जाएगी और इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा भी बढ़ती है। तो इस प्रकार से मुख्य क्वांटम नंबर जो है आप निकाल सकते हैं, ठीक है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ये थ्योरी पॉइंट लिख के आप ये डायग्राम एक्सप्लेन कर सकते हैं अपने थ्योरी एग्जाम्स में, ठीक है। ये नोट्स मैं आपको मेनली बीएससी लेवल के थ्योरी एग्जाम्स के लिए आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, इसको आप डायरेक्टली जो है अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया मुख्य क्वांटम संख्या, एन से डिनोट करते हैं, इसका वैल्यू एक से स्टार्ट होता है, एक दो तीन चार इस प्रकार से, और के एल एम एन जो सेल होता है उसके आधार पर जो है ये बढ़ते जाता है उसके अनुसार, ठीक है। तो ये हो गया मुख्य क्वांटम संख्या, principal quantum number. सेकेंड है द्विगुणसी क्वांटम संख्या, इसे एल से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो इसे कोणीय संवेग, एंगुलर मोमेंटम या द्वितीयक सेकेंडरी Quantum Numbers भी कहते हैं। यह ऑर्बिटल का साइज बताता है, ठीक है, ये जो है ऑर्बिटल का साइज बताता है। इसका वैल्यू जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो एक दो तीन है ना, और चार पांच इस प्रकार से बढ़ते जाता है। जो एस पी डी एफ इत्यादि कहे जाते हैं, ठीक है, बेसिकली ये सबसेल्स होते हैं, ठीक है। एस पी डी एफ ये जो सबसेल्स के बारे में बात करता है। जैसे अगर हमने देखा, ठीक है, एन बराबर अगर एक है, ठीक है, ये जो है जीरो से स्टार्ट हो रहा है, तो अगर मुख्य क्वांटम संख्या एक है तो उसके लिए एल का मान जीरो हो जाएगा, मतलब एस उपकक्षक बताएगा, ठीक है। एन का मान दो के लिए जो है एल जो है जीरो एक हो जाएगा, अर्थात पी उपकक्षक, मतलब एस पी उपकक्षक है ना। और एन बराबर तीन के लिए एल बराबर जीरो एक दो, अर्थात एस पी डी उपकक्षक बताएगा, ठीक है। मेनली क्या है कि मुख्य क्वांटम संख्या जो एन है ये सेल्स को, कोष को निरूपित करता है, और ये जो एल है द्विगुणसी Quantum Numbers, इसे Azimuthal Quantum Number भी कहते हैं, ये जो है सब सेल्स को, उप ऊर्जा स्तर को निरूपित करता है। यदि एन बराबर तीन है तो उसके तीन सब सेल्स होंगे, ठीक है, तो उसमें तीन सब सेल्स होंगे, एस पी डी सब सेल्स, ठीक है, सिंपल से है, है ना। देखिए अगर यहाँ पे जो ये जो एन है, ठीक है, ये जो के सेल है, ठीक है, के सेल है, एन बराबर एक है, तो इसके लिए एक उपकक्षक होगा एस, ठीक है, एल के लिए दो उपकक्षक होगा एस पी, और एम के लिए तीन उपकक्षक होगा एस पी डी। इसी प्रकार एन के लिए जो है चार उपकक्षक होगा, क्योंकि यहाँ पे एन बराबर चार है तो एन सेल के लिए एस पी डी एफ। तो इस प्रकार से उपकक्षक की संख्या बढ़ती जाती है जैसे जैसे ये आगे बढ़ते जाएगा, ठीक है। तो देखो के में के, के सेल है, ठीक है, एन बराबर एक है, यहाँ पे एक उपकक्षक है एस, तो इसके लिए क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा एल, क्योंकि एल जो है जीरो से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है।
एल के लिए दो उपकक्षक है, एस और पी, ठीक है। एन बराबर, एल में एन बराबर दो है, मतलब दो उपकक्षक हो गया, ठीक है, दो उपकक्षक है तो यहाँ पे जीरो और एक हो जाएगा, क्योंकि एल जो है जीरो से स्टार्ट है। इतना पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। एल का मान जितना अधिक होगा उतना ही नाभिक के साथ इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड कम होगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड, ठीक है, सिंपल सा है, नाभिक से इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड ज्यादा कब होगा, जब एकदम पास होगा, ठीक है। जब दूर हो जाएगा तो बॉन्ड कम हो, कम होगा। तो एल का मान जितना अधिक होगा उतना ही नाभिक से इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड जो है कम होगा, अधिक मतलब बढ़ते जाएगा तो बॉन्ड भी कम होगा, ठीक है। तो ये है सेकेंड, ठीक है, Azimuthal क्वांटम नंबर, द्विगुणसी क्वांटम संख्या, ठीक है। अब हम डिस्कस करते हैं थर्ड, चुंबकीय क्वांटम नंबर, ठीक है, Magnetic Quantum Numbers क्या होता है। सो एटम को हाई मैग्नेटिक एरिया में रखने पर यह देखा गया कि उन इलेक्ट्रॉनों का मैग्नेटिक एरिया में व्यवहार एक सा न होकर भिन्न भिन्न होता है। इस क्वांटम संख्या से मैग्नेटिक फील्ड में इलेक्ट्रॉन कक्षकों की दिशा का ज्ञान होता है, इसे एम से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो देखिए, किसी भी एटम को अगर हम हाई मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो इलेक्ट्रॉनों का जो मैग्नेटिक एरिया है, व्यवहार है, एक सा न होकर भिन्न भिन्न होता है। और ये जो चुंबकीय क्वांटम संख्या है, ठीक है, से मैग्नेटिक फील्ड में इलेक्ट्रॉन कक्षकों की दिशा का ज्ञान होता है, ठीक है, कि मैग्नेटिक फील्ड में किसी एटम को रखे तो उसके इलेक्ट्रॉन की दिशा क्या है, ठीक है, भिन्न भिन्न दिशा होगी तो कौन सा स्पेसिफिक दिशा है उसके बारे में हमको ज्ञान होता है, इसे एम से प्रदर्शित करते हैं। ये चार्ट आपको ध्यान रखना है जिससे आपको बहुत इजीली ये समझ में आ जाएगा। देखिए, एन एन मतलब हमारा मुख्य क्वांटम नंबर अगर एक है तो एल जीरो होगा, ये आपको समझ में आ गया, ठीक है। कौन सा सेल है, के सेल में प्रेजेंट है, सब सेल क्या है, सब सेल क्या है, एस है, और तो चुंबकीय क्वांटम संख्या क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। ये, ये क्या है, जीरो, और इस प्रकार से इधर प्लस होते जाता है, इधर माइनस होते जाता है, जीरो, इधर प्लस इधर माइनस, ठीक है। तो अगर यहाँ पे एक सब सेल है तो उसके लिए जीरो होगा, दो सब सेल है, ठीक है, तो यहाँ पे जीरो प्लस वन, इधर अगर प्लस वन बढ़ेगा तो इधर भी माइनस वन बढ़ जाएगा, ठीक है, ये डी है। अगर इधर प्लस वन प्लस टू बढ़ेगा तो इधर भी माइनस वन माइनस टू बढ़ेगा। इस प्रकार से एक चुंबकीय Quantum Numbers होता है, ठीक है। तो ये चार्ट आपको ध्यान रखना है। फोर्थ है चक्रण क्वांटम संख्या, ठीक है, spin Quantum Numbers, इसे एस से डिनोट करते हैं। इलेक्ट्रॉन अपनी कक्षा में गति करने के साथ साथ अपने अक्ष पर, पर घूमता है, उसे प्रदर्शित करने के लिए spin Quantum Numbers का यूज किया जाता है, ठीक है। क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घूर्णन के अनुसार spin Quantum Numbers के दो मान plus one, one upon two and minus one upon two हो सकते हैं, ठीक है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। देखिए, ये हो गया नाभिक, ये हो गया सेल, और इसमें इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। इलेक्ट्रॉन जो है इस फिक्स ऑर्बिट में घूम रहा है, ठीक है, इस प्रकार से घूम रहा है। लेकिन देखिए इसमें घूम रहा है, साथ ही साथ जो खुद है, ठीक है, खुद के ऑर्बिट, खुद भी जो इलेक्ट्रॉन है खुद भी घूम रहा है, इस, इस सेल में जो है फिक्स है और घूम रहा है, साथ ही साथ खुद भी घूम रहा है। जैसे पृथ्वी जो है, ठीक है, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी चक्कर लगा रही है, पृथ्वी, ठीक है, पृथ्वी इसके चारों ओर चक्कर लगा रही है सूर्य के, साथ ही साथ पृथ्वी स्वयं भी घूर्णन कर रही है, घूम रही है, ठीक है। उसी प्रकार इलेक्ट्रॉन स्वयं भी घूम रहा है। तो देखिए उसे प्रदर्शित करने के लिए स्पिन क्वांटम नंबर का यूज किया जाता है, ठीक है। मतलब अपने अक्ष में घूम रहा है तो कैसे घूम रहा है उसके लिए, तो क्लॉकवाइज अगर घूम रहा है तो प्लस वन बाय टू, ठीक है। अगर मान लो क्लॉकवाइज घूम रहा है अपने अक्ष में, ठीक है, अपने अक्ष में अगर क्लॉकवाइज घूम रहा है तो उसके लिए प्लस वन बाय टू डिनोट करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। एंड अगर एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है अपने अक्ष में तो माइनस वन बाय टू से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल सा है चक्रण क्वांटम संख्या एस, ठीक है। तो ये है चार Quantum Numbers. आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा एंड ये नोट्स आपके एग्जाम प्रिपरेशंस के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा जहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। वहां आप यूनिट वाइज आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा। ये अगर स्पेसिफिक सिलेबस की बात करूं तो ये छत्तीसगढ़ के यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग ये सिलेबस है। ये क्वांटम संख्या आपको bsc 1st year inorganic chemistry के यूनिट फर्स्ट में मिलेगा। तो अगर आपको ये ATOMIC STRUCTURE वाला यूनिट का कंप्लीट हैंडरिटन नोट्स चाहिए जिसमें इन सभी टॉपिक्स के कंप्लीट हैंडरिटन नोट्स डिटेल में आपको मिलेगा, तो उसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ स्टोर का लिंक मिलेगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। एंड आई होप कि ये आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। आगे के वीडियोस देखने के लिए प्लीज चैनल के साथ जुड़े रहिए, प्लीज सपोर्ट कीजिए, like and subscribe to my channel and thank you so much for watching.